तो आज हम चैप्टर का हमारा ये तीसरा वीडियो लेक्चर है थर्ड लेक्चर और दो लेक्चर हमने कुछ इस्टाटिंग कवर किया वा है लोगसभा के बारे में पार्लेमेंट को राजसभा के बारे में तो आज हम लोगसभा राजस हवा कंपरीजन देखेंगे और देखेंगे आगे राजसभा कहाइब क्या पावर है इस्पेशल पावर है अब है और 12 मेंक Kubernetes वों कैसे भताए डोपी्क कीमिदhouse हम इसकू देख ले में कि राजसभा सबा के हमने उल्रेडी देखा है तो तीन लिस्ट होते हैं यूनियों लिस्ट इस्टेट लिस्ट और सेंटर बना सकती है और कटेट ये स्टेट भी स्टेट भी और सेंटर भी도 कंशन बराने का धिकार है कानूं जो कहीं भी इंट्रोडीज़ सकता राज सब्सक्राइब पायता है कि मनीमेद और नन-न मनीमीद दोनों खरसके पोखेस्टनेसेशन है तो उसको कर सकती है कि रहें आप चेंज़ेशन लेके आएं लेकिन उस्को रिज्ट करने का और अवेंडमेंट्मेंट्म लाने का पाव़ जो यह र आगम देखेंगे तो लोगसवा का इसमें ज्यादा पावर उसके लावत जो आपका टेक्सेशन का प्रपोजल बज़र यह सारा कुछ मनी मिल के अंतरगत ही आता है तो यह पावर जो है लोगसभा के पास है एप्रूब करने का रास्थावा के पास पावर नहीं है अमेंडमेंड की बात करें कि इसके पास दोनों के पास बराबर पावर करने का लेकिश ज़्यादा पावर इसके पास है को क्योंकि दोनों कोसी मोसान जो है वो सब आप लोगसभा मिला सकते है तो दोनों विसको यहां पर करें हम और जज़ेस की बात करें तो दोनों का either जोग्दान राजससभा के पास और कि उसको इनिसेट करने का ट्राइब करने का प्रोसेस है उसको इनिसियट करने का पावा राजसभा के पास है ऐसा क्यों है कि आफ देखेंगे ज़ो होते हैं से अफिस्वार के पास यह तो इसलिए वह राजसभा के चेर्में होते हैं जो वह वनेंगे इसलिए राजसभा के पास पावर है कि उनको अगर रिमूव करना है तो यहीं पर जो है उनका जो ड्राफ जो स्टार्ट हो का प्रसीडिंग वो राजसभा ही स्टार्ट करेंगी उसको दोगसभा नहीं और यहां पर उनको ज्यादा मेजोटी से हाड़ाना पड़ेगा यह हो गया एक तरस यह फंक्षन हो गया तो वाइस परसीडिंग केस में एक्स्टा पावर है राजसभा के पास रिमूव बोल के केस में उसके अलावा कमीटी के बाद के दोनों में हैं कुछ कमीटी लोगसभा तक होती है लोगसभा के मेंबर होते हैं बहुत सारी कमीटी में दोनों राजसभा लोगसभा दोनों के मेंबर होते हैं तो कमीटी इसके बारे में में वीडियो है लेक्ट्टर आप आई काड पर देख सकते हैं उसका लिंक तो उसको आप देख सकते हैं कि कमीटी क्या होती ह क्या मेंबर होते हैं उसका फंक्शन क्या है एक एक एक्टा पावर जो राजसभा के पास है कि वह यूटिस अमने का स्टेट लिश्ट कानून बनाने का अधिकार जो है इस्टेट्स को है लेकिन अगर राजसभा उसको अप्रूल दे तो Central Government भी उस पर कानून बना सकती है तो इस सब्जेक्ट रखे गए है उस पर कानून बनाने के लिए राजसभाय जो है Center को यानि Central Government को authorized कर सकती है अगर वहां पर मैजोटी से उसको पास किया जाता है तो एक important power है तो इस सब्जेक्ट से अगर को सब्जेक्ट है उसको अगर आप हटाना चाहते हैं या उसके लिए आपको राजसभा की मंजूरी के जरूरी होगी मंजूरी जरूरी है इसके बिन आप इसको नहीं कर सकते हैं आप समझेक्ते राजसभा या यह सब्रेसित की जबहा है यह स्टेट करने के लिए स्टेट का इसको पोटेट करने के लिए सेंटर से इन्क्रोश नहीं हो खतम नहीं हो उसके लिए इसको बनाया गया है इसमें जो है हर स्टेट का कुछ number of seats है जो हमने अल्री देखा था पहले lecture में पहले video में कि हर स्टेट के कुछ seats दिये गए हैं जो वहां के इसी लिए इस्ट्रीट लिस्ट की जो कोई भी सब्जेक्ट कानून बनाना है इस पर कुछ सेंट्रल गौर्वर्मेंट को यूणियन लिस्ट में डालना है या फिर कंगर्डिश में डालना है तो उसके राजसभा के परमिसर की जरूर्वर्ट परेगी अब लोगसभा के गर्म बात करें लोगसभा का एक्ष्ण को पावर जो सिफ लोगसभा के पास राजसभा के पास नहीं है तो यह हमने अलड़ी देखा है कि मनी बिल के केस में लोगसभा के पास पावर है कि वही मनी बिल जो है सिफ लोगसभा में ही इंट्रोड्यूस किया ज क्या सकता है उसको रजेक्ट्छ करने का पावर भी सिर्व लोग्सभा के पास ही है लाज आपwości अबस नहीं कि कॉंशिलुप मिनिस्टर होते हैं वोई लोग्सभा के रिस्पॉंसिबल है लास चाहिप कर नहीं अगर आप यानि कि लोगसभा में उनके उपर लोगसभा में जरूरी है कि वो मैजोर्टी में रहे हर सपोर्ट उनके पास मैजोर्टी सपोर्ट रहे अगर नहीं रहेगा राजसभा भले उनके पास सपोर्ट हो लेकिन लोगसभा अगर सपोर्ट नहीं पास तो वो सरकार गिर जाएगी तो यह कि स्पेस्टल पावर है क्यों ऐसा क्यों होता है कि विकाव राजसाभाज इसलिए इसको जो है जो सरकार उनको लोगसभा में मैजोर्टी की जरुवत है राजसाभा में नहीं इसके अलावा अगर आप देखें तो बिसिकली हर यादर इस फेर्स में दोनों राजसाभा लोगसाभा बराबर है चाहिए वह आपका नन मनी बिल क्यों लेकर के हो कनांए इस को आप समझेज़ेंगे तो आपको काफी आसानी होगा टो पहले एक बिल जो है पेस किया जाता है विल रूब में वह आता है, विल क्या बिसिकली? द््राफ्ट लॉण है, राफ्ट कानून का, द्राफ्ट लॉण बिसिकली बतायाता है, ये एक इनुशेद होंगे, इसमें एक description नहोंता है, इसमें क्या-क्या punishment है, कहां से पैसा आएगा अगर कि बीजिक में दरता है इसको इंटर्डीउस करते है दोनों मसे किसी हाहस में इंटर्डीूस करते है नन मनी बिलग के कैसे में, मनी बिलग के कैसे में क्या है, सिप लोग सबा में ही आप इंटोड्यूस कर सकते हैं, अब इंटोड्यूस तो हो गया, इसके बाद क्या होता है, इसको जो है, वो हाउस, या तो उसको इपर डिसकसन करती है, या जनरली क्या होता, उसको कमीटी को भ इसकास करके वहीं पर वोटिंग करने के रख दें कमीटी जो उसके रिपोर्ट अपना देगी अगर कमीटी के पास बिल गया है कमीटी चाहे तो लोगों से भी इंपूट ले सकती है या माली जी उस case में माली privacy का है या IT को लेकर बिल है तो IT company से लेकर के global company से भी stakeholder से basically जो है वो आप आप अपनों का input ले सकते है feedback ले सकते है यह committee के पास अधिकार है उसके बाद जो committee report देगी तो how to house के जो जो लोग सभा या सभा जो है वो चाहे और ना चाहे उसका report को accept कर भी सकती है या नहीं भी कर सकती है जो यह नहीं accept करना जिनली उसके discussion होता है detail में house वी को पर discussion के बाद bill is accepted और rejected bill तो वो house लोग सभा या सभा उसको accept कर ले सकता है या reject कर सकता है अगर accept कर लिया उन्होंने तो second house के पास वो bill जाएगा पास होने के लिए दूसरे house के पास पर पावर है कि वो approve करे उसको या फिर अपना recommendation दे सकती है या यह changes लेके आया इस bill में अगर उसके बाद जो क्या है अगर वो दूसरा house उसके अगरी नहीं करता है या दोनों house के बीच में agreement नहीं हो पाता है एक house कुछ कह रहा है दूसरा house उसको pass नहीं कर रहा है एक house में pass कर दिया तो उस case में क्या होगा कि joint session बुला सकता है president president joint session बुला सकते है और joint session basic लिए कि आता है यहां पर लोग सभा सभा और राज सभा दोनों का मिल करके एक सेजन होता है दोनों के M.P.'s महाँ पर जूटते हैं यहां से अगर पास हो जाता है उसके प्रसीडिन के पास जाता है वो उसको approve करे जब वापिस भी बेख सेकते हैं प्रसिंद के पास power है इसे हम खते हैं वीटो पावर इसको हमने chapter 4 में देखा है दीटेल में तो थोरा सा तो वीटो पावर जो है वापीस भीज़े विथो कर सकते हैं अगर approve करते हैं तो वह कानून बन जाएगा जिस date से जिस बिल को एफेक्टिव किया जाएगा तो यह बिसीकली प्रोसीजर अगा इसको ध्यान लखे तो आराम से एंसर उसको सब्डिक्टिव में लिख सकते हैं तो बीज जैसे वाने का है अब प्राइबेट मेंबर गकोनिटल को हमाने लाष्ड वीडियो में हम्ने डिस्टराइब किया है प्राइबर बिल अगर किसी मिनिस्टर की किया है तो औ Fehlerer में도 देम का जा जाएग लॉन इस तरह को अग्लि कर रही है तो गौवर्मेंट बिल प्राइबेट मेंबर भी लोगा टाइप सोब बील की अरबात करें हम एक और कर सकते हैं मेथड जो है नंद मनी बिल और मनी बिल हो गया इस तरह के सकते हैं और अधिकल 368 अमेंडमेंट किया है उसको अधिकल 368 में डिफाइन किया गया प्रसेजर को इसके आध हम जो हमने देखा प्रसेजर बिल को पास करने का कानून दाने का उसी को यहां पर डिटेल ने बताया गया तरह से तो बिल पेस करने के पहले भी बहुत सारा डिवेट होता है पालियमेंट के बाहर जैसे कि इन फॉर्मल डिवेट हुआ या जो इन ग्रूप है मी आगर करने के लिए कि उसके बाद जो है प्रिपैर होता बुल्च करने से में बहुती चीजे देखी जाती है है कि बही उसमें जो स्टेखवलडर उनका वियू लिया कि जरुवत हैं, तो सारा कुछ जो है, दिखा जाता है, वो सारा कुछ, उसके अलावा देखा जाता है कि भाई, रिसोर्ज पैसा अगर चाहिए इसकीम के लिए, बिल के लिए तो पैसा कहां से आएगा, अपरीशन का सपोर्ट हमें हैं की नहीं है, आप अगर कौलिशन शुरू होता है उस बिल पे और ड्राफ्टिंग का जैसे हमने देखा तो उस मिनिस्ट्री का काम है कि उसको ड्राफ्ट करें उसके जो छोड़ी चीज है उसको ध्यान में रखें जैसे यहां पर बताया गया है कि अगर मैरेज इसको घटाना बढ़ाना है आपको ठारसी की साल में यहां है उसके बारे मारे पाथ चल लहीए तो वह कानू मिनिस्ट्री के पास जाएगा उनका काम है उसको बिलब को ड्राफ्ट करें विल इंतरूइश का vision सामने का कि बैसे कली स्कूर अपने श्टडी करती है इस टेख खुलडर से फिट्वाइक लेती है। audio by करती है, उसके बाद हb वो बिल वहां से पास हो जाता है तो दूसरे हाउस में उसको भेजा जाएगा वहां पे भी सेम प्रोसीजर अपनाया जाता है कमीटी के बास आप भे सकते हैं, डिसकसन होगा, वोटीं होगी, सारा कुछ वहां पे भी होगा अगर दोनों हो उसके बीच में अग्रिमेंट नहीं होगा बिल को ले करके या किसी एक होस ने बोला कि ये अमेंड्मेंट लेके आई, ये दुसरा बोलना नहीं, हमें नहीं मनजूर है उस case में क्या होगा joint session बुलाया जाएगा joint session में generally क्या होता है लोग सभा के favor में वो जाता है क्योंकि लोग सभा का strength जो है ज्यादा है 500 कुछ है आपका और लोग सभा में आपका 245 का strength है तो इसी लिए लोग सभा के का जो decision होता है basically वही joint session में भी उसी को माना जाता है basically अगर money bill है तो जिसका में देखा राजसभा के पास पावर नहीं है वो क्या है 14 दिन के अंदर बिल को बापीस भेजना है और बिल क्यों reject नहीं कर सकती है money bill को basically राजसभा को पास यही पावर है कि वो suggest कर सकता है लोग सभा जो अमेंडमेंट दिया है राजसभाने suggestion दिया है उसको accept भी कर सकती है लोग सभा नहीं भी accept कर सकती है उसके बाद pass होने के बाद जो है बिल जो है प्रसिजेंट के पाश आता है उनका ascent के लिए प्रसिजेंट के पास भी veto power है कि भाई वो उसको ascent दे या उसको return कर सकता है return के आजा सकता है तो यह method है basically बिल को ले करके कोई भी कानून मनाने का तो friends यह था video third lecture इसके अलावा हम और आगे next lecture में बाकी detail में देखेंगा और chapter के पाथ को तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक करे, share करे अपने friends के साथ और subscribe करे इस चैनल को तकि आपको भी वीडियो मिस नहीं करें और बेल ऐकान चुरूर दबाए, thank you friends